ओलम्पिक में भारतिय पहलवान विनेश फोगाट के 50 किलो ग्राम भार वर्ग में परतियोगिता से अयोग्या ठहराये जाने के बाद केंद्र सरकार ने आज लोकसभा में ब्यान दिया केंद्र अखेल मंत्री मनसुक मांडविया ने बताया कि आखिर विनेश के साथ क्या हुआ था मांडविया ने बताया कि विनेश का वजन 50 किलो 100 ग्राम पाया गया भारत ने इस मामले को लेकर अंतरराश्ट्रिय कुष्टी संग से कड़ा विरोध जिताया है खुद पीम नरेंद्र मोदी ने भारतीय उलंपिक संग की प्रमुख पीटी उशा से बात करके इस मामले में उचित कारवाई के लिए कहा है इस बार विनेश का मेडल पक्का हो चुका था बस उसका रंग बदलना बाकी था लेकिन वजन के कारण विनेश समेथ पूरे 140 करोड देशवासियों का सपना तूट गया इस घतना के बाद विनेश के चाचा महवीर फोगाट ने कहा कि अब इसमें कुछ नहीं हो सकता और कोई मेडल नहीं आने वाला है विनेश के प्रतियोगिता से बाहर होने के बाद पीम मोधी ने ट्वीट कर उन्हें असली चैंपियन बताया है यूपी के सीम योगी अदित्यनात्म ने भी ट्वीट कर उन्हें चैंपियन बताया इसी बीच भारतिये कुष्टी संग के अध्यक्ष संजा सिंग ने कहा कि इस मामले में विनेश की कोई गलती नहीं है केटेगरी में खेल रही थी इस परदा के लिए विनेश का वजन पचास किलोग्राम होना अनिवारे था UWW के नीमों और विनीमों के अनुसार सभी प्रतियोगिताओं के लिए सब्बंदिच स्रेणी के लिए प्रतियक सुबह वजन माप का आयूजन किया जाता है अनुछेद अग्यार के अनुसार यदि कोई एथलिट वजन माप प्रत्थम अत्वा दियुती में भाग नहीं लेता है अत्वा असफल हो जाता है तो उसे प्रतियोगिता से बहार कर दिया जाता है और बीना किसी रेंग के अंतिमस्थान पर रखा जाता है साथ अगस्ट दोज़ाट चोविश को पच्चास किलोग्राम महिला कुस्ती के लिए वजन का निद्धारण साथ बज़ के पंद्र मिट और साथ बज़ के तिस मिट पेरिस समय के अनुसार रेपोचेज और फाइनल में भाग लेने वाले पहलवानों के लिए किया गया था विनेश का वज़न पच्चास किलो सो ग्राम पाया गया इसलिए वेस परदा के लिए अयोग्य घोशित की गई इस मामले को लेकर भारती ओलंपिक संग ने आंतराश्टी कुस्ती संग से कड़ा विरोध भी दर्ज किया है नेशनल पार्तिया ओलंपिक संग की अध्यक्षा पीटी उशा भी अभी पेरिस में है प्रदान मंत्री जीने स्वयम उसके साथ बातचित करके उचित कार्यवाही करने के लिए उचित एक्षन लेने के लिए भी उसको कहा गया था विनेश मंगलवार 6 अगस्ट को तीन मुकाबले जित कर 50 केजी रेस्लिंग ओलंपिक में फाइनल में पहुंचने वाली पहली भारती महिला रेस्टर बनी था सेमी फाइनल में उन्होंने क्यूबा की पहलवाल गुजमान लोपेजी को क्वार्टर फाइनल में उक्रेन की ओक्साना लिवाच और प्री क्वार्टर फाइनल में वर्ल्ड चेंपियन जापान की यूई सुसाकी को 3-2 से मात दी थी उन्हें बुद्धवार 7 अगस्ट की रात करिब 10 बजे गोल्ड मेडल के अमेरिकी रैसलर सारा एन हिल्डर ब्रांट से मुकाबला करना था जहां तक उनकी तैयारी है तू सहाइता का प्रश्ण है पारत सरकाने विनेश फोगाद की उनकी आवशकता के अनुसार हर संबो सहाइता प्रदान की है उनके लिए परसनल स्काप भी नियुक्त किये गए है जो अपने क्षेतर के विशर्शक्य है उनके साथ हंगरी के स्टाप जैसे विभीन स्पारिंग पार्टनर्स स्टेंथ और कंडिशनिंग विशोषग्या के लिए वित्ती सहायता प्रदान की गई जिसका वीवरन इस प्रकार है औलेर अकोच कोच के रुप में उसके साथ थे वैन पैट्रिक लॉंबार्ड स्टेंथ और कंडिशनिंग व पेरिस ओलंपिक चक्र के लिए कूल 70,45,775 की वित्ती सहायता दी गई है जिसका वीवरन इस प्रकार है स्पेन के ग्रेट पिक्स में भाग लेने के लिए वित्ती सहायता साथी 3 जुलाई से 13 जुलाई 2024 दस दिन तक मेडरीट स्पेन के आंतराश्टी प्रशिक्षन शिवी के लिए अतिरिक्त वित्ती सहायता इसके अलावा फ्रांस के बुलॉण सुमेर में पूर्व ओलंपिक प्रशिक्षन शिवीर के लिए अतिरिक्त सहायता की है दोजार चौविश आंतराश्टी कुस्ति संग सेकंड रेकिंग सीरीज में 6 जुन से 9 जुन 2024 चार दिन तक बु प्रशिक्षन शिवीर के लिए अतिरिक्त सहायत स्थाप के लिए वित्ती सहायता की है स्टेंथ और एर कंडिशन कोच मिस्टर वाइने पैट्रिक लॉंबार्ट के लिए टाटा ओलंपिक सेंटर हंगरी में 10 जुन से 21 जुन 2024 ग्यारा दिन तक आंतराश्टी प्रशिक्षन शिवीर में भाग लेने के लिए भी वित्ती सहायता की है 13 जुलाई 2023 से 16 जुलाई 2023 चार दिन तक बुड़ापेश्ट अंगरी में फौर्थ रेंकिंग सीरीज में भाग लेना और 10 से 16 जुलाई 2023 शोलो दिन तक बुड़ापेश्च अंगरी में प्रशिक्षन शिवीर उसको वित्ती सहायता की है वेमेकें बुलगेरिया में 10-11-2022 से 3-12-2022 तक प्रशिक्षन के लिए वित्ती सहायता दी है उनके रिहायब प्रकिरिया के लिए आवश्यक उप्तर खरीदने के लिए भी वित्ती सहायता की गई है 2020 टोक्यो ओलमपिक चक्र में एक करोड 13,098,224 रुपय का आर्थिक सहयोग उसको किया गया था 224 पेरिस ओलमपिक चक्र में भी टार्गेट ओलमपिक पोडियम स्कीम में 33,35,746 और वार्शिक ट्रेनिंग अवन्स परदा केलेंडर में 17,10,000 पूल मिला के 17,45,75 रुपया हमारे खेलाडी को आर्थिक सहायता करके उसको सक्षम करा गया